What's up guys, I hope you are doing well. I am Maaz. So dear students, आज हम क्लास टेन Chemistry NCERT का चैप्टर नंबर फाइव डिस्कस करेंगे, जो होगा पार्ट फाइव। इससे पहले के फोर, फोर पार्ट में हमने बहुत सारी चीज़ें डिस्कस की। आज जो हमारा टॉपिक रहने वाला है वो आपका modernperiodictable. इससे पहले के चैप्टर, इससे पहले कि आपने हमने डिस्कस क्या किया था मेंडलीफ की पीरियोडिक टेबल, लेकिन उसके अंदर हमने देखा था एट लास्ट में कि कुछ कमियाँ रह गई थी। जैसे तीन कमियाँ थी। पहली कमियाँ क्या थी कि उसको, उसके अंदर हमें हाइड्रोजन को सही प्लेस नहीं दिया जा सका था। उसके अलावा आइसोटोप्स के बारे में सही से इंफॉर्मेशन नहीं थी कि उनको कहाँ पर रखा जाएगा। तीसरा क्या है कि उनके जो वो बेस किस पर था, एटॉमिक मास पर बेस था, और एटॉमिक मास अकॉर्डिंगली मतलब इंक्रीजिंग ऑर्डर में नहीं बढ़ता। इंक्रीजिंग ऑर्डर में बढ़ता तो है, लेकिन उसमें क्या था कि उसके अंदर सही से एक एग्जैक्ट नहीं बढ़ता है। जैसे कि एक के बाद कभी छः आ जा रहा था, कहीं चार आ जा रहा था, कहीं तीन आ रहा था, छः, है ना। मतलब बिल्कुल हमने जैसे उस दिन समझाया था कि आपका जैसे मान लीजिए कहीं आपका मान लीजिए हाइड्रोजन का वन है तो आपका उसके बाद लिथियम का सिक्स था, उसके बाद आपका बेरियम का फाइव था, उसके बाद नाइन आ गया। तो मतलब एक बैलेंस एक इक्वल नहीं बढ़ता था, जिससे ये नहीं पता लगाया जा सकता था कि हम अगर न्यू आपके जो न्यू आपके एलिमेंट्स खोजे जाएँगे तो उनको कैसे रखेंगे, कहाँ पर रखेंगे, क्योंकि और ये भी नहीं पता बताया जा सकता था कि, कि उन एक से दूसरे एलिमेंट के बीच कितने एलिमेंट और खोजे जा सकते हैं, डिस्कवर किए जा सकते हैं। ठीक है, तो ये कमियाँ थी, बेसिक कमियाँ थी। तो इसके बारे में हम modernperiodictable में इसको दूर करेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले नाइनटीन थर्टीन में हेनरी मॉजले, ये वर्ड, ये नाम याद रखिएगा, हेनरी मॉजले ने एटॉमिक नंबर शो किया, जिसको जेड से दिखाया था। आप लोगों ने इस चीज़ को नाइन में पढ़ा होगा, जिसको जेड से सिंबलाइज किया जाता है। तो ये क्या है, ये आपकी मोर फंडामेंटल प्रॉपर्टी है एटॉमिक मास के अकॉर्डिंग। एटॉमिक मास क्या था, कोई अकॉर्डिंगली नहीं बढ़ता था, मतलब कि वन के बाद टू ही आएगा, फिर थ्री, फिर फोर, बल्कि वो क्या था सिक्स फोर सिक्स फाइव, कभी और ज़्यादा बढ़ गया, कभी कम बढ़ा है ना। लेकिन आपका जो एलिमेंट है, आपका एटॉमिक मास है, जो एटॉमिक नंबर है आपका, ये क्या बढ़ता है, एक इक्वल अमाउंट में बढ़ता है। एक के बाद दो आएगा, दो के बाद तीन आएगा, तीन के बाद चार आएगा। ठीक है, तो जब ये आपका डिस्कवर किया गया आपका एटॉमिक नंबर, then क्या किया गया, मेंडलीफ की पीरियोडिक टेबल को मॉडिफाई किया गया और उसको एटॉमिक नंबर के बेसिस पर बनाया गया, क्योंकि आपके मेंडलीफ की जो पीरियोडिक टेबल थी वो किस पर बेस्ड थी, वो आपकी एटॉमिक मास पर बेस्ड थी। तो इसको मेंडलीफ की पीरियोडिक टेबल को फिर मॉडिफाई करके और इसको किसके बेस पर बनाया गया, एटॉमिक नंबर के बेस पर बनाया गया। और जो उनका लॉ था उसको भी चेंज किया गया। उसके अंदर क्या गया था, properties of element are periodic function of their atomic numbers. ठीक है, लेकिन वहाँ पर क्या था कि एटॉमिक मास, सब पूरा चीज़ यही थी कि आपका properties of element are a periodic function of their atomic mass था वहाँ पर मेंडलीफ में। इनके अंदर ये लॉ चेंज हो गया, ये लॉ बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। और modernperiodictable में क्या था कि properties of element are a periodic function of their atomic number. तो एटॉमिक नंबर और एटॉमिक मास का सिर्फ डिफरेंस है, बाकी सारी चीज़ें वही हैं। ठीक है, तो जैसा कि हम जानते हैं एटॉमिक नंबर क्या होता है, एटॉमिक नंबर्स किस आ, कैसे पता चलता है। एटॉमिक नंबर जो आपके न्यूक्लियस, आप किसी भी जो आपका एटम होता है, एटम का जो न्यूक्लियस होता है, न्यूक्लियस के अंदर आपका नंबर ऑफ प्रोटॉन्स ही क्या होते हैं, नंबर ऑफ प्रोटॉन्स को ही एटॉमिक नंबर कहते हैं। ओके गाइस, तो नंबर ऑफ प्रोटॉन्स जो होते हैं एक इंक्रीजिंग ऑर्डर में by by one by one by one बढ़ते हैं, जैसा कि वन है फिर टू फिर थ्री फिर फोर, इस तरह से बढ़ते हैं। इसीलिए आपका इसको अगर हम इंक्रीजिंग ऑर्डर में रखते हैं सारे एलिमेंट को एक इंक्रीजिंग ऑर्डर में आपका एटॉमिक नंबर के इंक्रीजिंग ऑर्डर में रखते हैं तो हमें क्या प्राप्त हो जाएगी, modernperiodictable प्राप्त हो जाएगी। ओके गाइस, तो हमने क्या किया, उन्होंने किया क्या कि जितने भी एलिमेंट थे सबको अरेंज किया इन इंक्रीजिंग एटॉमिक नंबर के फॉर्म में, ठीक है, इंक्रीजिंग एटॉमिक नंबर के फॉर्म में सबको अरेंज कर दिया। Then हमें क्या प्राप्त हो गया, क्लासीफाई क्या हो गया, modernperiodictable प्राप्त हो गई, ठीक है। और ये प्रिडिक्ट किया गया कि आपका ये उससे ज़्यादा अच्छे से जो जो है आपका जो मेंडलीफ की पीरियोडिक टेबल थी उससे ज़्यादा बेटर जो है आपकी इन्फॉर्मेशन देगी और उससे ज़्यादा अच्छे से वर्क करेगी जो आज कर भी रही है, है ना। तो इस तरीके से ये हमें modernperiodictable प्राप्त हुई। और जो modernperiodictable थी वो मेंडलीफ की जो तीनों कमियां थी, तीनों कमियों का इसके अंदर सुधारा गया, ठीक है गाइस। तो हम modernperiodictable के देख लेते हैं और इसके की फीचर्स हम नेक्स्ट पार्ट में डिस्कस करेंगे। ये आपकी modernperiodictable है, इसको कॉपी में बना लेंगे। अब यहाँ पर देखिए समझेंगे वही चीज़, यहाँ पर ये पीरियड्स हैं और ये आपके क्या हैं, ग्रुप नंबर हैं, ठीक है, one two three eighteen group total, ठीक है। और आपके ग्रुप और आपके जो पीरियड्स थे कितने, सेवन पीरियड्स, ठीक है। इसमें दो अलग है, लैंथेनाइड एंड एक्टिनाइड्स। इन सब के बारे में हम एक एक चीज़ को डिस्कस करेंगे, लेकिन नेक्स्ट पार्ट में डिस्कस करेंगे क्योंकि आपका वर्क ज़्यादा हो जाता है, क्योंकि आपको ये भी बनाना है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं आपके मेटल्स, यहाँ तक ये आपके कौन से हैं, मेटल्स हैं, ये जितने इधर वाले ये सारे क्या हैं, मेटल्स हैं, ठीक है। ये पूरे क्या हैं, मेटल्स। मेटल्स आपका एक चैप्टर भी, उसको हम आगे डिस्कस करेंगे। ये क्या है, मेटलॉइड्स है। मेटलॉइड्स क्या मतलब इसके अंदर मेटल्स के भी, क्योंकि ये बीच में पाया जा रहा है, मेटल्स एंड नॉन मेटल्स के बीच में पाया जा रहा है, ये नॉन मेटल्स है और ये मेटल्स है, ये मेटलॉइड्स है। तो जितने भी ये मेटलॉइड्स हैं इनके अंदर क्या है, इनके अंदर मेटल्स का भी कुछ गुण है, कुछ प्रॉपर्टीज़ हैं और नॉन मेटल्स की भी कुछ प्रॉपर्टीज़, इसीलिए इसे क्या कहा जाता है, मेटलॉइड्स कहा जाता है। ओके तो आप याद बात ध्यान में रखिएगा। आपके इधर कितने हैं, पूरे मेटल्स हैं, इधर कितने ये क्या हैं, ये नॉन मेटल्स हैं, और ये जो आपके बीच में ये, ये लाइन गई है ये क्या है, मेटलॉइड्स की है, जिसके अंदर दोनों का गुण पाया जाएगा। ओके गाइस, तो I hope आपको ये पूरा समझ में आया होगा। इसको बना लेंगे अच्छे से, modernperiodictable है, इसको आपको माइंड में रखना है, इसको कैसे याद करना है, ये आगे इलेवन में याद करना रहेगा, अभी याद करने की इसको ज़रूरत नहीं, बस आपको कुछ बेसिक चीज़ें जैसे आपका हम कल नेक्स्ट पार्ट में जो डिस्कस करेंगे उन चीज़ों को याद रखेंगे, कुछ बेसिक चीज़ों के बारे में, बाकी आपका इसकी ट्रिक होती है याद करने की, वो हम सब समझा देंगे। ओके गाइस, तो I hope आपको लेक्चर समझ में आया होगा। लेक्चर हेल्पफुल लगा हो तो लाइक ज़रूर कर दिए। Thanks for watching.